कथा नम्मर 41 चलूँ मैं भी धर्माम्रित का पान कर लूँ धन धान एवं सुवर्णादी से पूर्ण इस मगत देश में पूर्व काल में एक बर्धमान नाम का नगर था जो वन उपवन कोट एवं खाईयों से युक्त और अत्यंत शोभनिय था उस नगर में अनेकों ब्राम्मन यदपी बेदों के ग्याता थे तथा पी भयंकर अज्ञान तावश बेपुन प्राप्ती के नाम पर यग में पशुवादी की बली चढ़ाते थे इसी नगर में ऐसा ही एक आरिवसु नाम का ब्राम्मन भी था वह भी कर्म कांड में प्रवीन था उसकी सोम शर्मा नाम की पत्नी थी जो सीता के समान सुशील एवं पती ब्रता थी उसके भावदेओ और भावदेओ नाम के दो पत्र थे जो चंद्र सूरी के समान शुवते थे जाती से ब्राम्मन होने के कारण उन्होंने बेद शास्त्र व्याकरन बैद्यक तर्क छंद जोतिश संगीत काब अलंकार आदी विद्याओं में कुशलता प्राप्त कर ली थी दोनों ही भाई ग्यान विज्ञान एवं बाद वाद में अती प्रवीन थे और जैसे पुन्न के साथ इंद्री सुख का प्रेम होता है वैसे ही दोनों आपस में प्रीती बनते थे दोनों ही सुख पूर्वग ब्रद्धिंगत होते होते कुमार अवस्था को प्राप्त हुए ही थे कि पापोदय से उनके पिता सुम शर्मा को कुश्ठ रोग हो गया उसके आँख नाकादी अंगो पांग गलने लगे चिससे वह दुख से अती ब्याकुल हो गया था अरे रे प्राणियों को अग्यान के समान और कोई दूसरा दुख नहीं है ग्यान नेत्र बंद होने से उसने पशु बलियादी विवेक हीनकारियों में पंचेंडरी जीवों को वचना तीत दुख दिये थे उनका फल ततकाल ही वह भोगने लगा किसी भी इंदरी का विशय सेवन अच्छा नहीं जब न्याए नीती से प्राप्त उचित भोग आदी कारी भी पापबंद के कारण होते हैं तब भला पापों में मस्त होकर किये गए अनुचित कारी कहां तक अच्छे हो सकते हैं इसलिए ग्यानियों ने इंदरी विशयों को संसार स्वरूप तसा दुख दायक विशतुल जानकर त्याग ही दिये ये त्यागन योग ही हैं आत्मा का आनंद निर्विकारी है मोक्ष सुख दायक है इसलिए हे भव उसी धर्माम्रित का पान करो यह मनुष्य रत्न बार बार मिल्ला मुश्किल है और धर्म रहत होकर मात्र भोगों में लगाने का विचार मात्र अधोगती का कार्ण है मनुष्य भव को हारने का कभी विचार भी नहीं करना चाहिए मनुष्य भव की कीमत ना जानते अग्यान अंधकार से ग्रसित वह ब्राम्मन बेदना से छुटकारा पाने के लिए नित्त ही अपना मर्ण चाहने लगा मगर आईउ पूंट वे बिना मर्ण कैसे हो सकता है मर्ण ना होने से वह कीट पतंग के समान स्वयम अगिनी की चिता में गिर कर भस्म हो गया पति व्योग से पीड़त उसकी पतनी शोम सर्मा भी उसी चिता में जल कर भस्म हो गयी माता पता से रहत वे दोनों भाई महा दुखी हो गए उन दोनों बालकों के उपर संकटों का पहाड़ तूपड़ा वे सोक से संता पे धोक करुना उत्पादक बिलाब करने लगे तब उन्हें उनके परिवार जनोंने संबोधन कर धिरज बनाया जिस से वे दोनों कुछ सावधन हुए उसके बाद उन्होंने अपने माता-पता के उस कुल में जो जो संधिया तरपन आदी क्रिया करम होते उन्हे किया पश्चात अपने ग्रह कारियादी में लग गए तसा इसी प्रकार सन सारे कारियों में लगे उनको बहुत दिन बीत गए उनके महाभाग्य से उसी नगर के बन में एक वीतरागी संत श्री सुधर्मा चारिय योगी राज पढ़ारे जो साक्षा धर्म की मूर्ती ही थे बेरत्न अत्रई के धारी बाय अभ्यंतर सभी प्रकार के परिग्रह के त्यागी जन में हुए बालकबत नगन दिगंबर रूप के धारी एवं व्रत समीतियों में उर्ण निर्दोश आचरण बंत थे बे दयाख शमा शान्त यादी गुणों से विहुशित थे बे कांत मतों के खंडन करने वाले एवं स्याद द्वाद विद्ध्या के धारी थे बे उपसर्ग परिशाओं पर जै प्राप्त करने वाले एवं तप रूपी धन से अलंकर थे ऐसे अनेक गुण युक्त वे आचारिये आठ मुनियों के संग सहत बन में विराजमान हुए अहो मुनियार्यों का स्वरूप कितना अलौकिक है बीतरागी संतों का स्वरूप ऐसा ही होता है वहाँ उज्वर सुधर्माचारी जी का जगत जन को हित कर बैराग वर्धक और आनंदमई धर्मोप देश हो रहा है चलूं मैं भी धर्मामृत का पान करूं इस प्रकार विचार करके भाव देव ब्राम्मन बन के लिए चल दिया तथा शीग रही बन में पहुँचकर आचारी देव को नमस कार कर वहीं बैठ गया स्री सुधर्माचारी जी का धर्मोप देश हे भब जीवो इस संसार में सभी प्राणी धर्म से अनभिग्ग होने से दुखी है चारों गतियों में प्राया सभी जीव आत्मा राधना से बेमुखो कर मोह रागत द्वेस में कुशलता के कारणदारों दुख से दुखी है संयोगों की अनकूलता सुख का कर नहीं और संयोगों का व्योग दुख का कर नहीं है आत्मा में शरीर मन वानी और इंद्रियां नहीं है भोग और भोग भी नहीं है शरीर आदेख स्वयम सुख से रहते हैं उनमें सुख की कलबना से सुख मई नजात्मा को भूल कर इंद्रियों और उनके विश्यों को इस्ट अनिष्ट मान कर अनादी से यह आत्मा सुख से बहुत दूर हो बरत रहा है हे आत्मन तुम स्वयम ग्यान आनंद में वस्तु हो निजात्मा को शास्वत सुख में वस्तु मानो और अतिंद्री आनंद का भोग करो इन अनित्य वस्तुओं में नित्य की कलबना से दुरगती के कारणभूत मिठ्यात्वादी भावों में सुगती के भ्रहम से हे आत्मन तुम जपटे क्यों मार रहे हो हे जीव तुम सुखा भासों में ही भ्रम से सुख मान रहे हो परंतु तेरा सच्चा सुख्तो तेरे में ही है और निज के आस्रे से उत्पन होने वाला रतनत्र ही धर्म है इसलिए अपनी आराध ना कर अपनी प्रहुता को देख उसका विश्वास करके उसमें ही लीन हो जा इत्यादी अनेक प्रकार से आचारी देव से ज्यानामृत का पान कर भाव देव प्रति बोध को प्राप्त हुआ उसे अब शीग्र ही इस परम पवित्र धर्म को धार्ण करने की भावना जाग उठी आचारी वर का भव ताप नाशक और अनंत सुख दायक उपदेश श्रमन कर भाव देव ब्राम्मन का हिर्दय भाव और भाव के भावों से काप उठा उसके हिदय में संसार देह भोगों के प्रति उदासीन ताचा गई मन मयूर तो वेराग रस में हिलोरें लेने लगा अब उसे एक शन भी इस संसार में नहीं रुष्टा था वह अवी लंब से सुधर्मा चारी गुरुवर के निकट जाकर विने से हाथ जोड़कर प्रासना करने लगा हे गुरुवर मुझे परम आनंद दाइनी भगवती जिनदीक्षा देकर अनुग रहीत कीजिए हे नात मैं भव समुद्र में डूब रहा हूँ रत्नत्रे का दान देकर आप मेरी रक्षा की दिये अब मुझे मोक्ष का आनंद मई अविनासी सुख चाहिए इन सुखा भासों में कभी सच्चे सुख की परछाई भी मुझे नहीं मिली इसलिए हे प्रभो मैं सर्व परीग्रह एवं सर्व सावद का त्याग करके आकिन चन्यत्व प्राप्त करना चाहता हूँ इसमें ही मुझे सच्चा सुख भासत हो रहा है भाव देओ ब्राम्मन के भावों को देखकर एवं शान्ती की पिपासा भरे बचनों को सुनकर श्री सुधर्माचारी गुरुवर ने उसे जाती कुल आदी से पात्र जानकर अतिंद्री आनंद देने वाली और संसार दुखों से मुक्ती प्रदान कराने वाली जहने श्री देखशा देकर अनुग्रहित किया श्री भाव देओ मुनिराज मुक्ती की संगनी जिने देखशा को प्राप्द कर अतिंद्री आनंद का रसा स्वादन करने लगे शरीर होने पर भी अशरीरी दसा को साधने लगे सिद्ध प्रभू से बातें करने लगे अहा हा चलते फिरते सिद्ध के समान उनमें तीन कशाय चोकरी के भाव रूप अकशाय रस आनंदरस वैराग रस उचलने लगा सुभाव की साधना देख विभाव एवं कर्म बंधनों ने अस्ता चल की राहे ग्रण कर ली जिस समय हो आत्म दृष्टी कर्म थर थर कापते हैं भाव की एक आगरता लख छोड़ खुद ही भागते हैं सैयम की समाल करते हुए योगी राज श्री भाव देव जी इस प्रथवी तल पर ईरिया समीती पूरवक गुड़ों के निधान भुरुवर के साथ ही बिहार करने लगे सुख दुख के प्रसंगों में समता भाव पूरवक कभी आत्म ध्यान तो कभी स्वाध्याय में रद हो विच्रण करने लगे नहशल हो नहसंगी आत्मा की सम्यत प्रकार से आराधना करने लगे संतों की ऐसी अंतरवाय सह्जदशा का वर्णन शास्त्रों में स्प्रकार आया है विसे सुख विरकता शुद्ध तत्वानु रकता तपसी निरती चित्ता शास्त्र संगा तमत्ता गुण मनि गण युकता सर्व संकल्प मुकता कथ मम्रित बधूटी वल्लभाना स्युरेते जो विसे सुख से विरकत हैं शुद्ध तत्व मैं अनुरकत हैं तप मैं लीन जिनका चित्त है शास्त्र समूह में जो मत्त हैं गुण रूपी मनियों के समुदाय से युकत हैं और सर्व संकल्पों से मुकत हैं वे मुकती सुन्दरी के वल्लभ क्यों ना होंगे अवश्य ही होंगे गुण निधी गुरुवर के उपदेश से निज परम ब्रम भगवान आत्मा को देखकर भावदेव मुनिराज को अंदर में ध्रोबधाम धे की धुन लग गई उस धुन की धुन में वे उग्रतप अपने लगे पश्चात सवी कल्प दशा में आकर वे विचारते हैं कि स्वाध्याय ध्यान मैका ग्र्यम ध्यायन निरंतरम शब्द ब्रम्मयम तत्व मभ्यसन विन्यान ता मैं धन हूँ, कृतार्थ हूँ, भागवान हूँ, अवश्य ही मैं भव सागर से तिरने वाला हूँ, जो मैंने इस उत्तम जैन धर्म का लाभ प्राप्ति किया है अनेक बन, उपवन, पर्वतों में सैयम की साधना एवं धर्मामृत की वर्षा करते हुए, श्री सुधर्माचारी जी संग सहत विहार करते करते, कुछ समय बाद बर्धमानपुर, श्री भावदेव मुराज की नगर में पुना पधारें भवी भागन वच जोगेव साए, तुम धुनिवे सुनिवे ब्रह्मन साए, को चरीतार्थ करते हुए, स्वपर के हित्मे ततपर, शांत प्रशांत रस्मे तलीन, भावदेव मुराज को वहां अपने ग्रहस्त दशा के छोटे वाही, भावदेव को संबोदित कर कल्यान मा प्रग में लगाने का विचार आया, भावदेव ग्राम्मान उस नगर का प्रसिद्ध ख्याती प्राप्त व्यक्ति था, परंतु विश्यों की आन ही उस पर अपना रंग जमाए हुए थी, लेकिन हठक ग्रही एकांत मतों के शास्त्रों में पारंगत, आत्महितकारी यथा आर्थ बोध प्राप्ती की काल लब्दी भी अब अती ही निकट आ गई थी, नगर के बनमे स्री सुधर्मा चारी संग साइद पलहारे हैं, यह समाचार वायू वेग के समान सारी बर्धमान पुरी में फैल गया, इसलिए चारों और से नर्वनारियों का समुदाए मुनिवरों के दर्षनार्थ उमड पड़ा, भावदेव को भी यह शुब समाचार ग्यात हुआ, कि मुनिवर ब्रंदों के संग में मेरे बड़े भ्राता भी श्री भावदेव मुजाज पधारे हुए हैं, अपने भाई एवं गुरुजनों के दर्षनों की अतिती ब्रभावना होने पर भी वह स्वयम के विवाह कारी में व्यस्त होने से वहां नहीं जा पाया, परन्तु जैसे बीर प्रहु को सिंग के भाव में उसे संबोधन करने हेतु आकाश मार्ग से दो चारन रिद्धिधारी मुनिवरों का अगमन हुआ था, उसी तरह भावदेओ के साथ भी ऐसा बनाओ बना कि श्री भावदेओ मुनिराज चरिया हेतु नगर में पधारे, उसी समय भावदेओ को उनके दर्षन कलाव अनायासी प्राप्त हो गया, भावदेओ तो आशरी चकेथो मुनिवर की प्रशांत रस जर्थी भी तरावी मुद्रा को निर्णिमेश देखता ही रहा, जद्वपी उसके हरदय में जिन धर्म के प्रती अप्रीती के भाव थे, तसापिवे सभी ऐसे पलाएमान हो गए जैसे शीतल भाईयू के संपरक से नमक पानी का रूप धारन कर बह जाया करता है। वह सोचता है कि यह कोई चमतकार है या मेरी द्रिष्टी में कुछ हो गया है, जो यह नगन पुरुस इतने आनंद में सौम मुद्रावंत दिखाई दे रहे हैं, जिनके बदन पर वस्त्र का एक ताना बाना भी नहीं, पास में रंच मात्र भी धन वैभाव नहीं, यह कमल कैसे खिल रहा है, पंचे इंद्रियों के भोग पुभोगों के साधनों के अभाव में ये सुख की अनुहूती कैसी, ब्रत उपवास नीरस आहार आदी से इस वदन में कुंदन समान चमक कैसे आई, जित्यादी अनेक प्रकार के विचारों से ग्रसित मन को उसने सत्ता की खोज के लिए बध कर ही दिया, सत्त के उस खोजी को अनेक प्रकार की उहा पोह के बाद सत्ता का रहस हाथ लग ही गया, वह सत्ता थी जिन शासन एवं बीतराग भाव की, जिन शासन की इतारता का रहस पाकर वह मन ही मन अती प्रसंद हो मुन्राज के चर्णार बिंदों में नतमस तक हो समीप में ही बैठ गिया ग्यान पयोनिदी मुर्याज श्री भावदेयों ने उसके अंतर की भावनाओं को उसकी उदासीन ता गर्वित प्रसंदता को भाव लिया उसकी पात्रता मुर्याज के ख्याल में आ गई इसलिए उन्होंने परम सुख दायक आरहत धर्म का उपदेश देते हुए कहा हे म्रग तेरी खुश्बू से है सारा जग महकाए कस्तूरी तुझ पास में तू ढूंधत काल गमाए हे आत्मन तू इस देह में रहकर भी देह से भिन्ने का आत्मा है तेरा संख प्रदेशी शेत्र है तेरे एक एक प्रदेश पर अनंत अनंत गुण भरे हुए है तू ग्यान का भंडार है सुख का खजाना है आनंद का सागर है इसमें डुप की लगा तू पंचेंद्रियों के अनंत बाधा सहित एवं अनंत आपत्तियों के मूर्भूत इन विश्यों में सुख की कल्पना कर रहा है परन्तु जरा सोच तो सही कि इस चतुर्गती रूप संसार में अनंत काल से भ्रमते भ्रमते तूने इन्हें कब नहीं भोगा है इनके भोग कौन से शेस रहे हैं जो तूने नहीं भोगे हो परन्तु आज तक क्या तूने कभी एक शण के लिए भी इनसे सुख शांती पाई है हे भव पराधिंता में कहीं भी किसी को भी सुख की गंध नहीं मिली है यदि इंद्री विश्यों में सुख होता तो स्री शांतिना, स्री कुन्थुनात और स्री अरनात भगवान तो चक्रवर्ती, कामदेव और तीर्थंकर तीन तीन पद्वी के धारक थे उन्हें कौन सी कमी थी, फिर भी उन्होंने इंद्री विश्यों को एवं राज वेभव को गले हुए त्रण के समान छोड़कर आत्मा के सच्चे अतिन्द्री सुख को अपनाया इस शरीर रूपी काराग्रह में फसे हुए प्राणियों ने इसके नव मलद्वारों से मल का ही स्रजन कर मल का ही संचे किया है यह देह मल से ही निर्मित है उसके भोगों में सुख कहां से आएगा नव मल द्वार बहें घिनकारी इन नाम लिये घिनावे यह शरी तो अपवित्रता की मूर्थी है और भगवान आत्मा तो सदा पवित्रता की मूर्थी है यह देह तो रोगों का भंडार है और भगवान आत्मा तो सदा ग्यान आनंद का निकेतन है यह देह तो कागज की जोपड़ी के समान शण में उड़ जाने वाली है और भगवान आत्मा तो शास्वा चैतन बिम्ब है इसलिए हे भद्र तू चेत चेत और सावधान हो हे जीव तूने अनेकों बार स्वर्ग नरक के बासों को प्राप्त किया और नरकों में दस हजार वर्ष से लेकर क्रमशह तेती सागरुपं की स्थिती को प्राप्त करके अनेकों बार वहां जन्मर्ण किये वहां भूमी कृत एवं अन नारकियों द्वारा दिये गए अगनित दुख भोगे इसी तरह एक इंद्रिय में एक स्वास में अठारे वार जन्मर्ण के अपरम बार अकथित दुख भोगे अब तो इस भव भ्रमन से विराम ले यह काया दुख की ढेरी है ये इंद्रियों के कल्पना जन्न सुख नरक निगोद के अनंत दुखों के कारण है हे बुद्ध तू ही विचार की थोड़े दुख के बदले में मिलने वाला अनंत सुख स्रिष्ठ है या थोड़े से कल्प सुखों के बदले में मिलने वाला अनंत दुख स्रिष्ठ है नाम सुख अनन्त दुख प्रेम वहाँ विचित्रता नाम दुख अनन्त सुख वहाँ रही नमित्रता हे बत्स ऐसा सुख सदा ही त्यागन युग है कि जिसके पीछे अनन्त दुख बरा हो शास्व सुख मई ग्यायक ही तुम्हारा पद है हे भाई ये काम भोग तो ऐसे हैं जिनकी श्रेष्ठ जन साधु जन सौपन में भी इच्छा नहीं करते भोगी जन भी उन्हें भोगने पर स्वताही गलानी का नुहाँ करते हैं भोगने की बुद्धी भी स्वयम मोहांध रूप है जिसे शुद्ध ग्याना अनन्द में आत्मा नहीं सुहाता वह मगनता पूर्वक भोगों में प्रवर्तता है परन्तू हे भाई वह तेरा पद नहीं है वह तो अपद है अपद है इसलिए से चैतन नाम्रत का पान करने यहां आ यही तेरा पद है इमी जानी आलस हानी साहस ठानी यह सिख आदरो जब लोन रोग जरा गहे तब लोन जटीती निजहित करो इतना कहकर भाउदेव मुनिराज तो बन में चले गए परन्तू यहां मुनिराज के मुखार बिंदक से धर्मा मृत का पान कर भाउदेव के अंदर संसार देह भोगों के प्रती कुछ विरक्ती के भाव जग्र थोटे उसने सकल स्यम धर्ण करने की भावणा होने पर भी उसी दिन विवाह होने से अपने को महावरतों को धर्ण करने में असमर्थ जानकर अणु वरत ही अंगिकार कर लिए परम सुखधाता जिन मार्ग को पाकर उसके हरदय में मुनिराज को आहारदान देने की भावना जाग उठी उसने आहारदान देने की बिधी जाद की और अतिती संभी भाग की भावना से आहारदान के समय मुनिराज के आगमन की प्रतिक्षा कर ही रहा था कि सैयम हे तू आहार चरिया के लिए मुनिराज नगर में आते दिखे मुनिराज को आते देख वह नवदा भक्ति पूरवक बोला हे स्वामिन नमोस्तु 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 अत्र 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 तिष्ठो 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 मन शुद्धी बचन शुद्धी काय शुद्धी आहार जल शुद्ध है इस प्रकार मुनिराज को पढ़गाहन कर ग्रिह प्रवेश कराया उच्छ आसन दिया एवं पाद प्रक्षालन तसा पूजन करके आहारदान दिया पुन्योदैसे उसे आहारदान का लाभ प्राप्त हो गया भावदेव शावक के हर्स का अब कोई पार ना रहा सिद्ध सद्रश यतीश्वर को पाकर वह अपने को कृतार्थ समझने लगा और आनंद विभोर हो स्थुती करने लगा धन्य मुनिराज हमारे हैं अहो मुनिराज हमारे हैं धन्य मुनिराज का चिंतन धन्य मुनिराज का घोलन धन्य मुनिराज की समता धन्य मुनिराज की थिरता धन्य मुनिराज का मन्थन धन्य मुनिराज का जीवन धन्य मुनिराज की विभूता धन्य मुनिराज की प्रभूता आहर लेकर श्री भाव देव मुनिराज ने बन की और गमन किया जहां उनके गुरुवर श्री सुधर्मा चारी जी विराजमान थे इरिया समिती पूरवक योगी राज के बन की और जाते समय उनकी विनय करने की भावना से भरे हिरदय वाले अनेक नगरवासियों के साथ भावदयों स्रावक श्री गुरुवर को बन तक पहुँचाने के भाव से उनके पीछे पीछे चला गया कुछ व्यक्ति तो थोड़ी दूर जाकर मुनिराज को नमस्कार कर वापिस अपने अपने घर को लोटाए मगर भावदयों यह सोचकर सास ही चलता रहा कि मुनिराज आग्यां देंगे तभी मैं आऊंगा मुनिराज तो कुछ भी बोले बिना आनंद की धुन में जूलते जूलते आगे बढ़ते ही जा रहे थे भावदयों सोचने लगे अब हम नगर से बहुत दूर आ गए हैं इसलिए भावदयों को वच्पन के खेलने कूदने के स्थानों को याद दिलाऊं शायद इस से वे मुझे वापिस लोटने की आग्यां दे देंगे भावदय वोला हे प्रभो हम दोनों वच्पन में यहां क्रीडा करने आया करते थे यह क्रीडा इस थल अपने नगर से कितनी दूर है यह उद्ध्यान भी कितनी दूर है जिसमें हम गैंद खेला करते थे यहां अपने नगर का कमलों से सशोभ सरोवर है जहां हम इसनान किया करते थे यहां हम दोनों मोर की ध्वनी सुनने बैठा करते थे इत्यादी अनेक प्रसंगों की याद दिलाते हुए वह चल तो रहा था मुनिराजी के साथ मगर अपने हाथ में बंधी कंकड की गाठ को देख देखकर उसका मन अंदर ही अंदर आकुलित हो रहा था उसके पैर मूर्चित मनुस्य की तरह लड़ खडाते हुए पड़ रहे थे उसके नेत्रों में पत्नी की ही छवी दिख रही थी और नव वधू नाग वसू की याद में उसका मुख कमल भी मुर्जहाया जैसा हो गया था दूसरी और उसके मन में अनंत सुखमय वीतरागी संतों का मारग भी तो भाही रहा था उसका मन बारम बार इंद्री सुख से विलक्षन अतिंद्री सुख का प्रचर स्वा सम्वेदन करने के लिए प्रेरत हो रहा था एक और सांसारिक दुखों की भयंकर गहरी खाई तो दूसरी और साधी अनंत काल के लिए आत्मिक आनंद दिख रहा था अरे किसे अपनाऊं किसे ना अपनाऊं मैं तो सुख का मार्ग ही अपनाऊंगा इस प्रकार विचार मगन भाव देओ दूबी धा मैं जूल रहा था अरे रे वह नाग बसू क्या सोचेगी उसके उपर क्या बीत रही होगी क्या एक निरप राधी के साथ ऐसा करना अनुचित नहीं होगा क्या मैं पामर नहीं माना जाऊंगा क्या मैं लोक में हसी का पात्र नहीं होंगा नहीं नहीं लोक संग्या से लोकागर में नहीं जाया जा सकता एक बार पत्नी और परिवादन भले ही दुखी हो लें समाज कुछ भी कहे मगर समझदारों का विवेक तो हमेशा हित गवेशना में तत्पर रहता है मैं तो जैनेश्वरी बीक्षा ही अंगीकार करूँगा इस प्रकार के द्वन्दों में जूलता हुआ भावदेव मुनिराज के साथ पूज्य गुरुवर श्री सुधर्माचारी के निकट पहुँच गया गुरुराज को नमस्कार कर वहीं दोनों जन विनैपूर्वक बैठ गए संगहस्त मुनिवर ब्रंदो ने श्री भाव देव मुनिराज को कहा हे महाभाग तुम धन्द हो जो इस निकट भव्यात्मा को यहां इस समय लेकर आए हो आप दोनों मोक्ष गामी आत्मा हो आप दोनों के कंधों पर ही धर्म का स्यंदन अर्थात रस चलेगा बन में विराजमान मोक्ष मंडली एवं वहां के शांत वातवरन को देख भाव देव मन ही मन विचारने लगा मैं परम पवित्र इस सैयम को धारन करूं या पुना घर जाकर नव वधु को संबोध कर वापिस आकर जिनदीक शलूं संशय के हिंडोले में जूलता हुआ भावदेव का मन एक शण भी सिर ना रह सका वह विचारता है अभी मेरे मन में संशय है अताह मैं दिगंबर वेश कैसे धर सकूँगा और मेरा मन भी काम रूपी सर्फ से डसा हुआ है मेरे जैसा दीन पुरुस इस महान पद को कैसे धारन कर सकेगा लेकिन यदि मैं गुरुआक को शरोधारी ना करूँ तो मेरे बड़े भ्राता को बहुत ही ठेस पहुचेगी इस तरह उसने अनेक प्रकार के विकल्प जालों में फसे हुए अपने मन को कुछ इस्तिर करके सोचा तो अन्त तो गत्वा उसे परम सुखदाइनी आनंद प्रदाइनी जैनेश्वरी दीक्षाही स्रिष्ट भासित हुई फिर भी उसके मन में यह भाव भी आया कि कुछ समय यहां रहकर बाद में आउसर पाकर मैं अपने घर को लोट जाओंगा पुना हाउस का मन पलटा अरे मुझे ऐसा करना योग नहीं मैं अभी ही जैनेश्वरी दीक्षांगी कार करूँगा ऐसा द्रड न्रड़ करके भाव देओ गुरु वर्य श्री सुधर्माचारी के चर्णों में हाथ जोड़कर बारं बार नमस्कार करता हुआ प्रार्थना करने लगा हे स्वामिन मैंने संसार में अनंत दुखों से दुखी होकर भ्रमते हुए आज ज्यान नित्र प्रदान करने वाले तसा संसार से उधार करने वाले आपके चर्णों की शर्ण पाई है इसलिए हे नाथ मुझे जैनेश्वरी दीक्षा प्रदान कर अनुग्रहीद कीजिए मैं आवे निसान सारिक दुखों से छूटना चाहता हूँ श्री सुधर्माचारी ने पारमेश्वरी जिन दीक्षा के अविलाशी वर्तमान में उदासीनता युक्त भावदेव को श्री गुरू ने अरहंत धर्म की यतोक्त विधी पूर्वक जिन दीक्षा देकर अनुग्रहीद किया भावदेव ने भी पंच परमेश्थियों एवं संपून संग तसा स्रोता जनों की साक्षी पूर्वक अंतरंग भही रंग चौवीस प्रकार के परिक्रहों का त्याकर केश लौंच करके निर्ग्रंथ दीक्षा धार्ण कर लिए अपने दीक्षा गुरू पूज स्री सुधर्माचारी के साथ अनेक वन उपवन परवतों आदी में विहार करते हुए ग्यान ध्यान अध्यन आदी के साथ संयम की आराधना करने लगे हे प्रभो ऐसे भावदेओ भावदेओ और उनके गुरू स्री सुधर्माचारी सभी को हमारा बारम बार अगनित नमन हो हम भी उनके मार्ग पर चले हैं और उन जैसा बन जाब हैं ऐसी भावना के साथ बिराम हम भी आरार बार इसालjak सुध डिर्ण जैसा जातना जैसाल अहाप बार करने ये च्हावदेवस और हावदेद खद हो